नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि रात में दूध का सेवन करने से मर्दों में स्वप्न दोष की समस्या हो जाती है और दूध पीने का सही समय क्या है ये मैं आज आपको बताऊंगा। आपका स्वागत है Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दूध पीना ऐसे तो कोई बुरी बात नहीं है, दूध पीना तो बहुत ही अच्छी बात है और शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है और मर्दों के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है दूध पीना। दूध डेली पीना चाहिए, लेकिन हर चीज़ के कुछ न कुछ नियम होते हैं जिसे आपको मानना होता है या फॉलो करना होता है। आप अक्सर देखते होंगे कि आपका नाइटफॉल हो जाता है या स्वप्न दोष हो जाता है, तो इसमें दूध पीना भी एक इसका एक वजह हो सकता है। तो आज मैं इसके बारे में आज आपको बताने जा रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत से लोगों को रात में दूध पीने की आदत होती है। पेट की समस्या से पीड़ित लोग अक्सर रात में गर्म दूध पीना पसंद करते हैं, लेकिन क्या रात में दूध पीना वाकई में फ़ायदेमंद है या फिर इसके कुछ नुकसान भी हैं? तो इसका जवाब हमारे पास है और ये मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। ऐसे तो डॉक्टरों की माने या आयुर्वेद की माने तो आपको डेली कम से कम दो गिलास दूध पीना चाहिए, लेकिन दूध पीने का जो नियम है वो आपको कोई नहीं बताता है, वो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। अगर आपका रात में स्वप्न दोष या नाइटफॉल हो जाता है और आप साथ में दूध भी पीते हैं, कुछ मैं टिप्स बताने जा रहा हूँ, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, जिससे आप रात में दूध भी पी सकेंगे और स्वप्न दोष से भी बच सकेंगे। दूध कब पीना चाहिए सबसे बड़ा ही महत्वपूर्ण चीज़ है। याद रखने वाली बात यह है, इसे आप हमेशा याद रखें अपने जीवन भर, कि रात को सोने से करीब तीन घंटे पहले दूध पीना चाहिए। अगर आप मर्द हैं तो रात को सोने से करीब तीन घंटे पहले दूध पी लें। अगर ये नियम नहीं स्वीकारा गया तो का स्वप्न दोष से पीड़ित होने की संभावना बन जाती है। तो मेन जो नियम है वो ये है कि सोने से तीन घंटे पहले ही दूध पी ले और दूध बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, गुनगुना ही गर्म होना चाहिए। जैसे कि मान ले कि अगर आप बारह बजे सोते हैं तो आप नौ बजे ही दूध पी लें, अगर आप नौ बजे सोते हैं तो छः बजे ही दूध पिएं। तो ये नियम आपको फॉलो करना पड़ेगा अगर आप मर्द हैं या लड़के हैं। अगर आप स्वप्न दोष से पीड़ित हैं और दूध भी पीना चाहते हैं तो आप सोने से कम से कम तीन घंटा पहले दूध पी लें। दूध ज़्यादा गर्म ना हो, इस बात का ध्यान रखें और तीन घंटा पहले ही पिएं। ये नहीं कि अभी सोने वाले हैं और उसके पंद्रह मिनट पहले पी लिए और एक घंटा पहले पी लिए, तब आपको ये पक्का है कि आपको एक दो दिन में या तीन दिन में आपका स्वप्न दोष हो जाएगा। तो ये आज मैंने आपको बताया कि दूध पीने का उत्तम समय क्या है और तो इसको आप फॉलो करें। अगर आप इसी तरह के ज्ञानवर्धित जानकारियाँ जानना चाहते हैं दोस्तों, तो आप हमारे चैनल Gyan Ki Baatein को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप तक स्वास्थ्य संबंधी महत्वपूर्ण जानकारियाँ तथा और भी भिन्न भिन्न तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।